rajasthan की छह विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर सियासी पारा हाई होता जा रहा है। सियासी हालात ऐसे बन रहे हैं कि जो चार प्रमुख पार्टियां हैं वो अपनी पकड़ एक से दो सीट पर मजबूती से बना चुकी हैं, इसलिए छोटे दल भी समझौते के मूड में नहीं है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. BJP ने साफ कर दिया है कि वो सभी छह सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेगी। वहीं Congress, आरएलपी और भारत आदिवासी पार्टी में सीटों को लेकर रसाकशी चल रही है। तीनों दलों ने मिलकर ही rajasthan का लोकसभा चुनाव लड़ा था। सूत्रों के मुताबिक भारतीय आदिवासी पार्टी दो सीट चौरासी और सलूम्बर मांग रही है। इन दो सीटों पर भारत आदिवासी पार्टी की तैयारी तेज हो गई है। वहीं हनुमान beniwal खीवसर और देवली उनियारा पर अपना दावा ठोक रहे हैं। भारत आदिवासी पार्टी और beniwal की सूरत हाल को देखते हुए Congress सभी छह सीटों पर तैयारी कर रही है। बीजेपी भी एक सीट पर इंतजार कर रही है, लेकिन वहां पर भी अभी हरी झंडी नहीं मिल पाई है। ऐसे में ये प्रमुख सभी चार दल अकेले ही मैदान में उतर सकते हैं। दरअसल लोकसभा चुनाव में बीजेपी को हराने के लिए Congress ने तीन सीटों पर गठबंधन करके चुनाव लड़ा था। उन तीनों सीटों पर बीजेपी को हार मिली। जिन दलों को जीत मिली वो अब अपनी ताकत दिखा रहे हैं। वहीं Congress भी लोकसभा चुनाव परिणाम से उत्साहित है, उसे भी उम्मीद है पार्टी उपचुनाव में बेहतर कर सकती है, क्योंकि छह में से तीन विधायक Congress के थे, इसलिए उन सीटों पर पार्टी समझौते के मूड में नहीं है। इसलिए छोटे दलों से Congress की बातचीत भी नहीं बन पा रही। लेकिन इन सभी छह सीटों में से बीजेपी का सिर्फ एक विधायक रहा है, इसलिए बीजेपी किसी भी पार्टी से गठबंधन नहीं करना चाह रही, वो अकेले चलो की राह पर है। बीजेपी प्रदेश प्रभारी का कहना है कि पार्टी सभी सीटें जीतेगी। हालांकि बीजेपी सलूम्बर के अलावा दो सीटों पर पूरी तैयारी कर रही है। पार्टी अभी जातिगत समीकरण में लगी है, उसे लगता है कि जातिगत समीकरण से ही सीटों को जीता जा सकता है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।